नमस्कार। पिछले लेक्चर में हमने जाना कि प्रायोरिटी Interrupt को हम सीरियली किस तरह से इंप्लीमेंट करते हैं। अब आज के लेक्चर में हम चर्चा करेंगे कि पैरेलल फैशन में हम प्रायोरिटी Interrupt को किस प्रकार इंप्लीमेंट कर सकते हैं। स्क्रीन में दिखाए गए डायग्राम में पैरेलल प्रायोरिटी का ब्लॉक डायग्राम दर्शाया गया है। आप देख सकते हैं यहाँ पे एक Interrupt रजिस्टर है। Interrupt रजिस्टर की जो प्रत्येक बिट है 0, 1, 2, 3, इसकी हर बिट एक इनपुट आउटपुट डिवाइस से जुड़ी है जो कि सेपरेटली इंडिविजुअली इस बिट्स को सेट या रीसेट कर सकता है। और ये बिट सेट कब होंगी? जब इससे एसोसिएटेड जो डिवाइस है वो Interrupt जनरेट करता है। तो इस एग्जाम्पल में ये पैरेलल प्रायोरिटी जो डिवाइस है ये चार तरह के डिवाइसेस को हैंडल कर सकता है एक साथ। और ये जो Interrupt रजिस्टर की बिट्स की पोजीशन है ये इसकी प्रायोरिटी के हिसाब से सेट है। इसमें जिसकी प्रायोरिटी सबसे ज़ीरो है उसकी प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा है, फिर उसके बाद वन, फिर टू, फिर थ्री। तो आप इसमें देख सकते हैं ज़ीरो लेवल पे, ज़ीरो बिट पे यहाँ पे इस Interrupt रजिस्टर के मैग्नेटिक डिस्क एसोसिएटेड है, फिर वन पे प्रिंटर है, फिर सेकंड पे रीडर है, फिर फोर्थ पे कीबोर्ड है। यानी कि सबसे ज़्यादा जो प्रायोरिटी है वो डिस्क की है, मैग्नेटिक डिस्क, जो कि बिट नंबर ज़ीरो पे है, और सबसे कम प्रायोरिटी है कीबोर्ड की, जो कि बिट नंबर थ्री पे है। और इस Interrupt के स्टेटस को कंट्रोल करने के लिए इस पैरेलल प्रायोरिटी डिवाइस में एक मास्क रजिस्टर भी है, जिसमें कि उतनी ही बिट होंगी जितनी कि Interrupt रजिस्टर में है। एग्जाम्पल के लिए यहाँ पे अगर इसमें चार बिट हैं ज़ीरो वन टू थ्री फोर, तो इस मास्क रजिस्टर में भी चार बिट्स ही हैं। और इस मास्क रजिस्टर का फायदा क्या है? इस मास्क रजिस्टर की मदद से हम जो लोअर प्रायोरिटी की Interrupt होते हैं उसे हम डिसेबल कर सकते हैं जिस वक्त कोई हायर प्रायोरिटी का Interrupt जो है उस, उसको सर्विस किया जा रहा हो। इसके साथ साथ इस मास्क रजिस्टर का एक और काम है, जिस डिवाइस की Interrupt रिक्वेस्ट को सर्विस किया जा रहा हो उससे कम प्रायोरिटी की डिवाइसेस को तो ये डिसेबल कर देता है मास्क रजिस्टर की मदद से कि वो Interrupt जनरेट कर ही ना पाए, लेकिन उस डिवाइस से हायर प्रायोरिटी की डिवाइस को प्रोग्राम किया जा सकता है Interrupt जनरेट करने के लिए।
तो ये मास्क रजिस्टर एक तरह से दो काम करता है। नंबर एक, जिस भी डिवाइस की Interrupt की रिक्वेस्ट को सर्विस किया जा रहा है उससे नीचे के लेवल की प्रायोरिटी के डिवाइसेस को ये डिसेबल कर देता है Interrupt जनरेट करने के लिए। मास्क रजिस्टर के दो काम हैं। नंबर एक, जिस भी डिवाइस की Interrupt रिक्वेस्ट को अभी सर्विस किया जा रहा है उससे कम प्रायोरिटी की डिवाइस को ये डिसेबल कर देता है Interrupt जनरेट करने के लिए। और नंबर दो, जिस डिवाइस की Interrupt रिक्वेस्ट को सर्विस किया जा रहा है उससे हायर प्रायोरिटी की जो डिवाइस है उनको इनेबल भी कर सकता है Interrupt जनरेट करने के लिए। आइए इसे एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। मान लीजिए इस वक्त Interrupt जनरेट किया है प्रिंटर डिवाइस ने, जिसकी प्रायोरिटी नंबर वन है, जिससे ज़्यादा प्रायोरिटी इस मैग्नेटिक डिस्क की है और उससे कम प्रायोरिटी रीडर और कीबोर्ड की है। मान लीजिए इस समय यहाँ पर जो प्रिंटर ने Interrupt जनरेट किया था उसकी सर्विस को रिक्वेस्ट किया जा रहा है। ये कैसे हो पाएगा? मास्क रजिस्टर में जो प्रिंटर है इसकी करस्पॉन्डिंग बिट जो है यहाँ पे मास्क रजिस्टर में इसको सेट कर दिया जाएगा, इसको वन कर दिया जाएगा, बाकी ये ये सारी बिट्स ज़ीरो हो जाएँगी। तो एक तरह से टू और थ्री बिट है जो मास्क रजिस्टर की, अगर ये ज़ीरो हो गई तो यहाँ आप देख पा रहे हैं कि Interrupt रजिस्टर की जो करस्पॉन्डिंग मास्क रजिस्टर की बिट है वो एंड होके इस प्रायोरिटी एनकोडर पे जा रही हैं। तो अगर ये बिट नंबर टू और bit number three mask register में ज़ीरो हो जाएँगी तो irrespective of their status in interrupt register, चाहे आप Interrupt रजिस्टर में ये रीडर Interrupt जनरेट करे भी, क्योंकि ये मास्क कर दी गई हैं ये दोनों बिट्स, ये एंड का यहाँ पे जो इनसे एसोसिएटेड एंड सर्किट है इनका जो इनपुट है, एक इनपुट ज़ीरो हो जाएगा तो आउटपुट अपने आप ही ज़ीरो हो जाएगा। और जो डिवाइस की सर्विस को रिक्वेस्ट किया जा रहा है उससे हायर प्रायोरिटी पे अगर कोई डिवाइस है, जैसे यहाँ पे मैग्नेटिक डिस्क है, तो इसकी करस्पॉन्डिंग जो बिट है उसको ज़ीरो ही ज़ीरो ना रख के वन रखा जाएगा, ताकि भविष्य में जिस वक्त ये प्रिंटर की रिक्वेस्ट Interrupt रिक्वेस्ट को सर्विस किया जा रहा हो तो अगर मैग्नेटिक डिस्क जिसकी प्रायोरिटी प्रिंटर से ज़्यादा है वो Interrupt जनरेट करे तो प्रिंटर की सर्विस रूटीन का एग्जीक्यूशन होल्ड में रख के पहले जो मैग्नेटिक डिस्क है इसने जो Interrupt जनरेट किया है उसकी सर्विस रिक्वेस्ट को अटेंड किया जाए।
और वो कैसे होगा? वो इस तरह होगा क्योंकि मैग्नेटिक डिस्क अगर Interrupt जनरेट करेगा तो उसकी करस्पॉन्डिंग मास्क रजिस्टर की जो बिट है वो वन है, राइट। अगर वो वन है तो ये यहाँ पर इस सर्किट में जाके एंड हुए दोनों सिग्नल, ये और ये, तो ये Interrupt को जनरेट कर देगा और जो लोअर प्रायोरिटी का Interrupt इस वक्त सर्विस हो रहा है उसे मोमेंटरीली होल्ड में रखेगा और उससे हायर प्रायोरिटी के जो Interrupt है उसे पहले सर्विस करेगा। तो इसे देख के आप समझ सकते हैं कि किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में अगर कोई Interrupt रिक्वेस्ट सर्विस हो रही हो, उससे नीचे लेवल की जो प्रायोरिटी की डिवाइस अगर Interrupt जनरेट करती हैं तो उस, उसकी जो सर्विस की रिक्वेस्ट को अटेंड नहीं किया जाता। लेकिन जिस डिवाइस की सर्विस रिक्वेस्ट इस वक्त एग्जीक्यूट हो रही हो उससे हायर प्रायोरिटी की अगर कोई डिवाइस उस टाइम पर सर्विस Interrupt करे, Interrupt सर्विस को रिक्वेस्ट करे, तो उसे पहले अटेंड किया जाता है। अब ये देखते हैं कि किस तरह से इसको इम्प्लीमेंट किया जाता है। ये आप यहाँ पर स्क्रीन पर इसका लॉजिक डायग्राम देख रहे हैं। ये जो Interrupt रजिस्टर है इसकी जो इंडिविजुअल बिट्स हैं ये एक्सटर्नल कंडीशंस के हिसाब से सेट होती हैं। वो एक्सटर्नल कंडीशंस क्या हैं? वो एक्सटर्नल कंडीशंस हैं कि जो इससे एसोसिएटेड डिवाइसेस हैं वो Interrupt को जनरेट करें, और इसकी जो बिट्स हैं इसको प्रोग्राम के माध्यम से क्लियर भी किया जा सकता है। इसके साथ ही यहाँ पे एक मास्क रजिस्टर है। मास्क रजिस्टर की इंडिविजुअल बिट्स को प्रोग्राम के माध्यम से सेट या रीसेट किया जा सकता है। प्रोग्राम इंस्ट्रक्शन के माध्यम से इंडिविजुअली इनके स्टेटस को कंट्रोल किया जा सकता है। इस मास्क रजिस्टर में उतनी ही बिट्स होंगी जितनी इस Interrupt रजिस्टर में होंगी। Interrupt रजिस्टर में जो ऑर्डर है बिट्स का, सबसे पहले बिट पे वो डिवाइस जुड़ेगा जिसकी प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा है, फिर उसके बाद उससे कम, उससे कम, फिर उससे कम। इस एग्जाम्पल में चार डिवाइसेस को ही हैंडल कर सकता है। तो मैग्नेटिक डिस्क जिसकी प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा है वो ज़ीरो पे है, फिर प्रिंटर है जो वन पे है, फिर रीडर है वो टू पे है और कीबोर्ड वो थ्री पर है। तो प्रायोरिटी सबसे ज़्यादा हुई मैग्नेटिक डिस्क की और सबसे कम हुई कीबोर्ड की। तो जो साइज Interrupt रजिस्टर का है वही मास्क रजिस्टर का है, और मैग्नेटिक डिस्क की जो करस्पॉन्डिंग मास्क रजिस्टर की पोजीशन है वो यहाँ पे भी Interrupt रजिस्टर में जो जीरो पोजीशन है, मास्क रजिस्टर की जो जीरो पोजीशन है वो भी मैग्नेटिक डिस्क की ही है।
तो Interrupt रजिस्टर की करस्पॉन्डिंग बिट्स यहाँ पे मास्क रजिस्टर में है, जिनकी मदद से ये प्रायोरिटी एनकोडर प्रायोरिटी को रिजॉल्व करता है। कोई भी Interrupt बिट और उसकी corresponding mask bit in AND gate के माध्यम से होते हुए इस प्रायोरिटी एनकोडर में जाती है। तो आप इस डायग्राम में देख पा रहे हैं मैग्नेटिक डिस्क का जो भी स्टेटस है वो और उसकी करस्पॉन्डिंग मास्क रजिस्टर की बिट, जैसे यहाँ पे दोनों ज़ीरो हैं, इसकी ज़ीरो और इसकी ज़ीरो दोनों यहाँ पे एंड होंगी और एंड होने के बाद ये प्रायोरिटी एनकोडर पे जाएँगी। यानी कि अगर इन दोनों में से कोई भी वैल्यू ज़ीरो हो, ज़ीरो मतलब जैसे माना प्रिंटर की बात करते हैं, अगर प्रिंटर ने Interrupt जनरेट नहीं किया है तो ये बिट ज़ीरो होगी। अब irrespective of the status of the interrupt register bit, mask register में अगर वो बिट चाहे वन है चाहे ज़ीरो है तो ये इसका आउटपुट, इस एंड गेट का आउटपुट ज़ीरो ही होगा। उसी प्रकार अगर मैग्नेटिक डिस्क ने या फिर रीडर की बात करें, रीडर ने अगर Interrupt जनरेट किया है तो ये बिट वन होगी, लेकिन अगर उस पॉइंट ऑफ टाइम में वो प्रिंटर की सर्विस को रिक्वेस्ट कर रहा है तो करस्पॉन्डिंग इसकी जो मास्क रजिस्टर की बिट है वो ज़ीरो होगी। ये चाहे वन हो जाए, लेकिन अगर मास्क रजिस्टर की बिट ज़ीरो है तो क्योंकि ये दोनों सिग्नल एंड हो रहे हैं यहाँ पे जाके, तो इस एंड गेट का आउटपुट ज़ीरो ही होगा। यानी कि इस एंड गेट का आउटपुट वन उसी डिवाइस के लिए होगा जिसने Interrupt भी जनरेट किया हो, साथ साथ में उसकी बिट भी यहाँ पे मास्क रजिस्टर में इनेबल हो। अगर दोनों में से कोई भी कंडीशन फॉल्स है तो ये एंड गेट का आउटपुट ज़ीरो ही होगा, और अगर एंड गेट का आउटपुट ज़ीरो हुआ तो वो डिवाइस यहाँ पर Interrupt जनरेट नहीं कर पाएगा। Interrupt जनरेट वही डिवाइस करेगा जिसने Interrupt की रिक्वेस्ट भेजी हो और साथ में मास्क रजिस्टर में उस डिवाइस को मास्क रजिस्टर के माध्यम से Interrupt जनरेट करने की परमिशन दी गई हो। यहाँ पे एक प्रायोरिटी एनकोडर दिखाया गया है। प्रायोरिटी एनकोडर यहाँ पे दो बिट का आउटपुट जनरेट कर रहा है, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ चार डिवाइस हैं। चार डिवाइस को आपस में डिफ्रेंशिएट करने के लिए आप दो बिट से जनरेट, दो बिट से इनको डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। जीरो जीरो मतलब मैग्नेटिक डिस्क, जीरो वन मतलब प्रिंटर, वन जीरो मतलब रीडर और वन वन मतलब कीबोर्ड। तो एक्स और वाई ये दोनों बिट्स हैं जिनकी मदद से आप इन चारों में से कौन सी डिवाइस ने Interrupt जनरेट किया है उसका वेक्टर एड्रेस आप यहाँ से इन दो बिट्स की मदद से जनरेट कर सकते हो। वैसे ये जो वेक्टर एड्रेस है एट बिट्स का है, लेकिन चूंकि इस एग्जांपल में चार ही डिवाइस लिए गए हैं तो दो बिट की मदद से हम इसको रिजॉल्व कर सकते हैं। बाकी जो छह बिट हैं मोस्ट सिग्निफिकेंट पोजीशन की वो जीरो पैड हो जाएंगी। मान लीजिए यहाँ पे अगर आठ डिवाइस होते तो यहाँ पे एक्स वाई जेड तीन बिट का ये वेक्टर एड्रेस जनरेट करता, बाकी बिट्स जीरो पैड हो जाती। और मास्क रजिस्टर की मदद से जब हम यहाँ पे किसी प्रायोरिटी को रिजॉल्व करने के बाद प्रायोरिटी एनकोडर जिस डिवाइस को यहाँ पे इन बिट्स के माध्यम से जिसका वेक्टर एड्रेस जनरेट करता है, ये एड्रेस एट बिट का सीपीयू को ट्रांसफर कर दिया जाता है। इसके अलावा इस प्रायोरिटी एनकोडर का एक और आउटपुट है आईएसटी। ये आईएसटी फ्लिप फ्लॉप वन बिट का फ्लिप फ्लॉप है। ये तब सेट होता है जब नॉन मास्क जो डिवाइस है यहाँ पर इस मास्क रजिस्टर में, वो अगर Interrupt जनरेट करे तब ये बिट सेट हो जाती है। और नॉन मास्क बिट कौन सी होती हैं? नॉन मास्क बिट्स वो होती हैं जिस डिवाइस की सर्विस रिक्वेस्ट को इस वक्त प्रोसेस किया जा रहा है उससे ज़्यादा प्रायोरिटी की जो डिवाइसेस होती डिवाइसेस होते हैं उनकी करस्पॉन्डिंग बिट मास्क रजिस्टर में नॉन मास्क्ड होती हैं। नॉन मास्क मतलब वो इनेबल होती है, मास्क मतलब वो जीरो होती है। तो यानी कि ये आईएसटी बिट तब सेट होगी जब किसी भी डिवाइस की सर्विस रिक्वेस्ट को जन, सर्विस किया जा रहा हो और उससे हायर प्रायोरिटी की डिवाइस अगर कोई service request interrupt service request को यहाँ पर जनरेट करे। इसके अलावा इस ब्लॉक डायग्राम में आप एक और बिट देख रहे हैं फ्लिप फ्लॉप, एक बिट आईईएन। आईईएन को हम Interrupt इनेबल बिट भी कहते हैं और आईईएन को प्रोग्राम के माध्यम से सेट या रीसेट किया जा सकता है और इसी के माध्यम से हम इस Interrupt सिस्टम को ओवरऑल कंट्रोल करते हैं। ये आईएन और आईएसटी दोनों जो बिट्स हैं इन दोनों को एंड किया है और एंड का जो आउटपुट है ये ही Interrupt करता है सीपीयू को। यानी कि अगर कोई डिवाइस की Interrupt रिक्वेस्ट को अगर ये कंप्यूटर प्रोसेस कर रहा है, उससे हायर प्रायोरिटी की डिवाइस ने अगर Interrupt जनरेट किया है तो ये I S T bit set होगी और I E N bit यानी Interrupt इनेबल बिट अगर सेट है तो जब दोनों सेट हैं तभी ये Interrupt किया जाएगा सीपीयू को। अगर लोअर प्रायोरिटी की डिवाइस है तो ये ऑब्वियसली I S T zero होगा तो सीपीयू Interrupt होगा ही नहीं। तो इसके माध्यम से हम वो वाला फंक्शन रिजॉल्व करते हैं जिसमें हमने बताया था पहले कि किसी भी पॉइंट ऑफ टाइम में हायर प्रायोरिटी के डिवाइस जो होते हैं वो Interrupt कर सकते हैं और लोअर प्रायोरिटी के डिवाइस Interrupt नहीं कर सकते उस डिवाइस से जो अभी जिसकी सर्विस रिक्वेस्ट रिजॉल्व की जा रही हो, अटेंड की गई हो, उस जिस भी डिवाइस की सर्विस रिक्वेस्ट इस वक्त अटेंड की जा रही है उससे हायर प्रायोरिटी के डिवाइस Interrupt जनरेट कर सकते हैं बीच में, उससे नीचे के नहीं कर सकते। तो ये इस एंड गेट के माध्यम से आप यहाँ देख पा रहे हैं आई ई एन और I S T दोनों एंड हो रहे हैं और ये सीपीयू को Interrupt कर रहे हैं। इन दोनों में से कोई भी जीरो होगा तो ये Interrupt जनरेट नहीं होगा। और जब सीपीयू को Interrupt जनरेट होगा तो सीपीयू वहाँ से एक्नॉलेजमेंट सिग्नल भेजेगा। ये एक्नॉलेजमेंट सिग्नल देख रहे हैं आप यहाँ पे इस एंड गेट में ये एज अ इनपुट यूज हो रहा है, तीन इनपुट यूज हो रहे हैं, I E N, I S T और तीसरा एक्नॉलेजमेंट। यानी कि किसी हायर प्रायोरिटी के डिवाइस ने Interrupt जनरेट किया, आई ई एन सेट है और सीपीयू ने भी Interrupt एक्नॉलेजमेंट सिग्नल अगर वहाँ से भेज दिया है तो तीनों एंड होंगे। जब तीनों एंड होंगे तो उसका आउटपुट वन होगा। तो वन जो यहाँ पे है ये इस वेक्टर एड्रेस की इनेबल लाइन से जुड़ा है। तो जब किसी हायर प्रायोरिटी डिवाइस ने Interrupt सर्विस रिक्वेस्ट की है और आई ई एन भी सेट है और सीपीयू ने भी, और सीपीयू को आपने Interrupt कर दिया और सीपीयू ने Interrupt को एक्नॉलेज कर दिया है, तीनों कंडीशन अगर जिस वक्त सेटिस्फाई हो रही हैं तभी ये एंड गेट वन आउटपुट जनरेट करेगा, जो कि इस वेक्टर एड्रेस की जो इनेबल लाइन रजिस्टर है, वेक्टर एड्रेस रजिस्टर, इसकी इनेबल लाइन से जुड़ा है। जब ये इनेबल वन होगा तभी ये जो एड्रेस है वेक्टर एड्रेस ये सीपीयू को ट्रांसफर होगा। और ये आई ई एन बिट क्या है? ये आई ई एन बिट क्या दर्शाती है कि जिस ये प्रोग्राम के माध्यम से इसको सेट या रीसेट किया जा सकता है। ये जो बहुत ही क्रिटिकल फंक्शंस होते हैं जिनको अगर रोका जाए बीच में तो सीपीयू या कोई प्रोग्राम माल फंक्शन कर सकता है या हार्डवेयर माल फंक्शन कर सकता है, तो उन सिस्टम्स के लिए आई ई एन बिट ज़ीरो रहती हैं प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन के वक्त, अदरवाइज ये वन रहती हैं। ये आई ई एन की स्टेटस ये दर्शाता है कि जो प्रोग्राम इस वक्त सर्विस हो रहा है उसे बीच में Interrupt किया जा सकता है कि नहीं किया जा सकता। अगर किया जा सकता है तो ये वन रहता है, अगर ये ज़ीरो है तो आप irrespective of the status of mask register और Interrupt रजिस्टर, अगर इनकी कोई भी बिट सेट है और इसने प्रायोरिटी एनकोडर ने अगर एड्रेस जनरेट कर भी दिया है, अगर ये I N zero है तो ये Interrupt जनरेट नहीं होगा। तो इसका मतलब I N ये बताता है कि जो प्रोग्राम अभी एग्जीक्यूट हो रहा है उसे बीच में रोका जा सकता है कि नहीं रोका जा सकता। तो इस लेक्चर में हमने जाना कि प्रायोरिटी Interrupt को पैरेलल फैशन में किस तरह से इंप्लीमेंट किया जा सकता है। अगले लेक्चर में हम बात करेंगे Interrupt साइकिल की। धन्यवाद।